मानिय अर्विंद के जिवाल जी के खिलाफ इदी ने समझ जारी किया है और दो तारीक को उन्हें पूस्ताव के लिए बुलाया गया है और हम सब अच्छी तरह से आश्रस्त हैं कि ये उनको भी गिरफ्तार करने का एक बहाना मात्र है जिस प्रकासे मानिये प्रधानमंत्री रेंद मोदीजी भार्तिय जन्तापार्टी विपक्ष की आवाज को सत्थ की आवाज को दवाने का काम कर रही है ये पूरा देश देख रहा है सत कहना अगर बगावत है तो समझो हम नहीं बागिये मोदीजी आज 2024 में अपनी हार को देखते हुए आप और आपकी पार्टी किसी भी अस्तर पर जाने को दियाद है देश के जितने बड़े-बड़े ब्रष्टाचाली है जितने बड़े-बड़े पापी है जितने बड़े-बड़े आतंक वादी है वो सब आपके साथ हैं जा दूसर जैसे लोग जिनोंने हमारी हमारे देश कमान बढ़ाने वाली पहलवान बेटियों के साथ जो कुछ भी वह गिवहा yes ऐख़ी दुल्दर्षा कभी पहले नहीं देखी थी आपको वह सत्रत्रि अपके पाँडिल्य में आजाते हैं वह निंगा permite आपने 48 घंटे पहले कहा था कि मैं किसी को छोड़ूंगा नहीं यह सारे प्रस्टाचारियों के आपने नाम यह थे 48 घंटे के बाद वही अजीद पवार आपकी सरकार में उपमुक मंत्री बन जाते हैं वार है वोजी वार क्या कहने आपके देश ने ऐसा दुर्विंद कभी नहीं देखा था मैं एक चीज़ आपको अस्परस्ट प्रता देता है कि आपका और भाके जन्ता पार्टी का यह प्रयास कि आम आदनी पार्टी को समाप कर दिया जाए कभी सपल नहीं होगा आदनी पार में पिशान कर सकते हैं लेकिन सच्चा ही कमी भी पराश नहीं हो दिया है हम भागत सिंग को मानने वाले हैं उनके रास्टे पर चलते हैं हम और सरफ़ोशी की तमना अब हमारे दिल में है देखना है जो कितना बाजुए का दिल में है मोधी जी और भार्के जन्ता पाटिव अब अपनी किंटा करो 2024 में सत्य नेव जयते धन की विजय होगी अधन का नाश होगा जैहिन जैवागगग एक अटूट विश्वास शिद्धता का एक अन्मोल रिष्टा खुपसूर्ती का जग मोहनलाल शिवरत्नलाल जूलर्स एकसो पांच वर्शों से आपके भरोसे का प स्टोन्स की संपूर्न रेंज कंप्लीट हॉल मार्ग जूलरी शोरूम खुल के मना ये खुश्या जग मोहनलाल शिवरत्नलाल जूलर्स के साथ पतना सिटी चौक पतना